अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इंशाल्लाह अपना अपने वीक थ्री के लेक्चर्स शुरू करेंगे। <clears throat> और अच्छा ओके, पहले हम लोग ज़रा लास्ट लेक्चर्स की रिवीजन कर लें। हम लोगों ने लास्ट टाइम कुछ काउंटिंग टेक्निक्स पढ़ी थी और मैंने आपसे ये भी ज़िक्र किया था कि जब हमारे पास ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हों जिनकी आउटकम्स इक्वली लाइकली हों तो वहाँ पे हम काउंटिंग टेक्निक्स यूज़ करके भी प्रोबेबिलिटी फाइंड कर सकते हैं, या फिर अगर हमने total number of elements in a sample space in a sample set find करना हो तो हम तब भी काउंटिंग टेक्निक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके लिए हमारे पास जो और दो आसान तरीके हैं, one of them is product rule, ठीक है, आपके सामने लिखा हुआ भी है। प्रोडक्ट रूल जहाँ पे हमारे पास uh, मतलब एक्सपेरिमेंट के अगर लेट सपोज के दो हिस्से हैं या दो एक्सपेरिमेंट्स हम कर रहे हैं तो पहले हिस्से में हमारे पास कितनी ऑप्शंस हैं, let we call them N one, और उसके बाद एक्सपेरिमेंट का जो दूसरा पार्ट है उसमें हमारे पास जितनी ऑप्शंस हैं let let we call them N two, और उन दोनों का जो प्रोडक्ट है ये उस एक्सपेरिमेंट की जो उस पूरे एक्सपेरिमेंट की जो टोटल पॉसिबल आउटकम्स हैं वो उसके बराबर होगा जो एन वन और एन टू का जो प्रोडक्ट है। इसी तरह से हम टी ट्री डायग्राम बना सकते हैं जो कि बेसिकली एक ड्रॉ करके हम एक पॉइंट से स्टार्ट लेते हैं और उस पॉइंट एक पॉइंट वन से लेकर पॉइंट टू तक जाने में यहाँ पर जितनी ऑप्शंस होती हैं हम ड्रॉ करते हैं। इसी तरह से जब हम पॉइंट वन पे आ जाते हैं तो हर ब्रांच के आगे ऑप्शंस जो हैं वो ड्रॉ होती हैं, ठीक है। तो ये भी हमें basically total number of outcomes जो एंड एट the end जो पॉसिबल बनती है हमारे पास उसका हमें कुछ इंडिकेशन देता है। इसी तरह से फिर हम लोगों ने परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन पढ़ा था। You must know very clearly कि what is the difference between these two. Permutation हम यूजुअली तब इस्तेमाल करते हैं एन पी आर का फॉर्मूला, ठीक है। परम्यूटेशन हम यूजुअली तब इस्तेमाल करते हैं जब हमारे पास ऑर्डर इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। मिसाल के तौर पर हमारे पास तीन नंबर्स है वन टू थ्री, तो उसके इन तीनों को इकट्ठे लिखे जाने के जो भी पॉसिबल तरीके हो सकते हैं वो हमारे लिए सब इंपॉर्टेंट है, हम उन सब तरीकों को देखना चाहते हैं। तो we call this situation as permutation. मतलब इस इस सिचुएशन इस तरह की जब सिचुएशन हमारे सामने हो और फिर हम फाइंड करना चाहें कि how many ways are possible, तो हम परम्यूटेशन का इस्तेमाल करते हैं। और इसी तरह से कॉम्बिनेशन में हम बेसिकली ये देखते हैं कि अगर हमारे पास लेट सपोज के एन एलिमेंट्स हैं और हमने उसमें से आर उठाने हैं सच that कि उनका ऑर्डर मैटर नहीं करता, ठीक है। लेट सपोज कि मेरे पास ये तीन तीन चीज़ें हैं ए बी सी और मुझे इसमें से दो उठानी है, तो मेरे पास उठाने का तरीका ये हो सकता है, दूसरा तरीका ये हो सकता है, या फिर एक और तरीका ये वाला हो सकता है जैसे मैंने ए और सी को उठाया, लेकिन ए और सी मेरे लिए ए और सी ही रहेंगे, C A is one and the same thing. तो इस तरह की सिचुएशंस जहाँ पे मेरे पास ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, वहाँ पर अगर मुझे फाइंड आउट ये करना हो कि कितने तरीके हैं चीज़ों को चूज़ करने के, ठीक है, मतलब एन चीज़ों में से आर चीज़ें चूज़ करने के, तो I will do that by the combination formula, ठीक है। तो ये सवाल का स्टेटमेंट पढ़ के भी थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए कि इधर यहाँ पे परम्यूटेशन का फार्मूला लगेगा या फिर यहाँ पे कॉम्बिनेशन का फार्मूला लगेगा। उसके लिए आप अपनी किताब के सवाल तो कर सकते ही हो, लेकिन अगर आपको उसके बाद भी थोड़ी कन्फ्यूजन रहती है तो I would advise you कि आप ज़रूर इंटरनेट पर सर्च करो और वहाँ पे आप परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन के सवाल वहाँ से देखने की कोशिश करो, या फिर मैंने कुछ और बुक्स भी अपलोड की थी टीम्स पे। ओके, अब हम शुरू करते हैं अपना अगला लेक्चर जिसमें हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। एक मिनट, और थोड़ी सी अब हम मतलब हमें थोड़ी सी जो प्रोबेबिलिटी की समझ आ गई है कि प्रोबेबिलिटी का बेसिकली मतलब क्या है कि चांसेस ऑफ समथिंग हैपनिंग, ठीक है। और हम हम हमें ऑफ कोर्स एक सवाल गिवन होता है, हम देखते हैं कि टोटल पॉसिबिलिटीज़ कितनी हैं और उसमें से एक पॉसिबिलिटी के अगर होने का चांस कितना है तो हमें वो, वो चीज़ जो है वो प्रोबेबिलिटी होती है। तो हम प्रोबेबिलिटी की के बारे में थोड़ी सी थोड़ा सा एक एडवांस टॉपिक पढ़ेंगे आज, that is conditional probability. अब कंडीशन का जो है ना मतलब वो बिल्कुल जो आपके ज़हनों में है या जो आप लोगों ने अभी तक पढ़ा है वही चीज़ है कि एक एक कंडीशन हमें गिवन है और फिर उस कंडीशन के गिवन होने के बाद हम लोगों ने प्रोबेबिलिटी निकालनी है। मिसाल के तौर पे आ, मैं अब एग्जांपल एक्सप्लेन करने के बाद ये जो हमारे पास सामने पहली स्टेटमेंट है ना, पार्शियल इन्फॉर्मेशन और Conditional probability, जिसमें बोल्ड और अंडरलाइन करके लिखा हुआ है, इसके ऊपर फिर जाऊंगी। मिसाल के तौर पे अगर आपसे कोई कहे कि इस वीकेंड के ऊपर कहीं कहीं जाने, let suppose कि आप लोगों का सेंटोरस जाने का प्लान बनता है कुछ फ्रेंड्स का, और आपसे कोई कहे कि आपके जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो of course you will consider few things and then you will give a number कि फिफ्टी परसेंट चांस है, ये फोर्टी परसेंट चांस है, या समथिंग लाइक this. अच्छा, अब अगर कोई आपसे कहे कि मंडे को टेस्ट है तो अब जाने का चांस कितना है, तो हो सकता है कि आपकी प्रोबेबिलिटी चेंज हो जाए। अच्छा, ये भी हो सकता है कि चेंज ना हो, लेकिन अब आप इस इंफॉर्मेशन को कंसिडर करते हुए रीकैलकुलेशन करोगे। It's टोटली पॉसिबल कि आप कहो कि टेस्ट है तो कोई बात नहीं, हम फिर भी जाएंगे, ओके, आप एक आपकी प्रोबेबिलिटी में के फॉर्म उसमें नंबर में फ़र्क ना पड़े, लेकिन still you will consider that information for once. या इसी तरह से वो फलाना बंदा भी जा रहा है, अच्छा अब प्रोबेबिलिटी कितनी है कि आप चलोगे या नहीं, या फलाना बंदा जो साथ जा रहा है वो शॉपिंग भी कराएगा, अच्छा आप कितनी प्रोबेबिलिटी है साथ जाने की। तो अगर आप देखो कि ये जो जो पार्शल पार्शियल इंफॉर्मेशन ऐड होती जा रही है ना, या पार्शियल इंफॉर्मेशन जो है वो आपको दी जा रही है साथ साथ, तो उसकी वजह से आपकी जो जाने की प्रोबेबिलिटी है वो चेंज हो रही है, ठीक है। हो सकता कोई फैक्टर जो है वो मतलब क्विज़ का होना कि आपकी प्रोबेबिलिटी को रिड्यूस कर सकता है किसी बंदे के साथ <coughs> सॉरी जाने की probability it may reduce और increase your chances of going, ठीक है। तो जो पार्शियल इन्फॉर्मेशन होती है ना उसकी वजह से हमारी कंडीशन मतलब प्रोबेबिलिटी चेंज हो जाती है। तो जब हम uh, किसी इन्फॉर्मेशन को कंसिडर करके फिर प्रोबेबिलिटी को इवैल्यूएट करते हैं तो we call it conditional probability. अच्छा, मसलन अब यहाँ पर एक और जो इसी जो मैंने बात आपको एक्सप्लेन की है किसी और एंगल से, यहाँ पर वेदर के हवाले से एक्सप्लेन हुई हुई है। मसलन अगर आपसे कहा जाए कि आज क्या आज बारिश होगी या नहीं, तो अगर आप एक विंडोलेस कमरे में बैठे हो या सुबह से आप उठ के बाहर नहीं गए और आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है, तो आप हो सकता है कि अपनी कल कल का जो मौसम आपने देखा था उसके हिसाब से कुछ अंदाज़ा लगाने की कोशिश करो, या जो आपकी इंफॉर्मेशन है कि जी पिछले साल अक्टूबर में इन दिनों में क्या हो रहा था उसके हिसाब से आप अंदाज़ा लगाओ। लेकिन अगर आपके पास अगर आप ऐसे कमरे में बैठे हो कि जहाँ पर आपको कुछ खिड़की से बाहर का मौसम नज़र आ रहा है, तो अब ये पार्शियल इन्फॉर्मेशन है जो आपको मिल गई, ठीक है। अब पहले केस से पार्शियल इन्फॉर्मेशन और थी, उसमें आपने गुजरे हुए मौसम का या पिछले साल के मौसम का अंदाज़ा लगाया था। अब पार्शियल इन्फॉर्मेशन जो है वो आपकी चेंज हो गई। अब हो सकता है कि जब आपसे पूछा जाए कि आज बारिश होने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो अब आप एक डिफरेंट नंबर दोगे, ठीक है। तो अब based upon the partial information given आपकी प्रोबेबिलिटी कंप्यूटेशन जो है वो चेंज हो जाती है, उसकी वैल्यू चेंज हो जाती है। तो हम अब कुछ अच्छा नहीं, सवाल करने से पहले तो हम ज़रा इसका फार्मूला देखेंगे और फिर हम इससे कुछ सवाल करेंगे। अच्छा, मसलन हमारे पास दो इवेंट्स हैं, ए गिवन बी, ए की अपनी प्रोबेबिलिटी है, बी की अपनी प्रोबेबिलिटी है। मैं आपको बस थोड़ा सा ही समझा दूं कि सैम्पल स्पेस का तो आपको आइडिया है कि वो क्या होती है, ठीक है। एक आ, जो हमारे पास एक्सपेरिमेंट है उसके जितने पॉसिबल आउटकम्स हैं ना, ठीक है, अगर हम उन सारे आउटकम्स को एक जगह पे जमा कर लें और we call it as sample space. तो इसमें ऑफ कोर्स अच्छा इवेंट भी आपको पता है, तो इसलिए <coughs> sorry I need not to explain it. इसमें एक इवेंट है ए, तो लेट सपोज कि वो हमारे पास कुछ इस तरह से आता है, और लेट कोई इवेंट है बी, कोई वो कुछ इस तरह से आता है हमारे पास, ठीक है। It's possible कि इनकी ओवरलैपिंग हो, um, और ये भी पॉसिबल है कि इनकी ओवरलैपिंग ना हो, जैसे मैंने ये आपके सामने बनाया है। अच्छा, तो जो Conditional probability का फॉर्मूला है वो ये कहता है कि अगर आपके पास ए और बी दो इवेंट्स हैं और सच that के प्रोबेबिलिटी ऑफ बी यानी कि बी अकर होने की probability is greater than zero, ठीक है। B is basically that partial information that I was talking about, partial information, ठीक है। B is a partial information जिसका मतलब ये है कि बी हैज़ अकर्ड, ठीक है। तो इसलिए probability of B is greater than zero, it is not greater than और equal to zero, it is greater than zero. इसका मतलब है we know that B has occurred for sure. तो अब ए के होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ठीक है। इस बात का मतलब ये है कि B has occurred for sure, that is why probability of B is greater than zero. अब हमें ए की प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है, तो अगर हमें पी ऑफ ए फाइंड करना पड़ता, that is all together a different thing, उसमें बी के होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, we call simply call it probability of A, यानी कि ए के अगर होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। लेकिन अगर हमें कहा जाए कि B has already occurred, now what is the probability of occurring A, तो number one we call it conditional probability. Number two, इसको हम लोगों ने पढ़ना ऐसे है, मैं इसको पहले एक्सप्लेन कर दूँ फिर मैं इक्वल टू पे जाऊँगी। अच्छा, आ, ये ये तो फॉर्मूला है, आपको पिछले लेक्चर से पता है कि हम देखते हैं कि बेसिकली हमारे पास ए में कितने एलिमेंट्स हैं और फिर हम देखते हैं कि हमारे पास सैम्पल स्पेस में कितने एलिमेंट्स हैं। तो ये ये वाली जो प्रोबेबिलिटी है ए की, ये तो हमने कंप्यूट करना सीखी हुई है, ठीक है। अच्छा, अब Conditional probability जिसमें again we know that B has already happened, now what is the probability of A, इसको हम पढ़ते ऐसे हैं, probability of A given that B has happened. तो ये जो आपके पास एक बिल्कुल स्ट्रेट लाइन की तरह है ना, इसको हम पढ़ेंगे गिवन that, ठीक है। अब आप लोगों ने इस चीज़ को थोड़ा सा जहन में भी रखना है और प्रैक्टिस इसी करनी है, so that whenever this notation is written in front of you, you know कि हम क्या बात कर रहे हैं। This is not equal to probability of A, this is equal to probability of A given that B has already happened. अच्छा, और ये किसके बराबर होती है, इसका फॉर्मूला क्या है? इसका फॉर्मूला है कि A इंटरसेक्शन बी, इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, और फिर चूँकि this information is affected by B, तो हम बी की जो प्रोबेबिलिटी है ना उसके होने के चांसेस भी यहाँ पे कंसिडर करते हैं। ठीक हो गया। तो probability of A given that B has already happened, तो हम फिर ये देखेंगे कि ए और बी दो दोनों जो अलग अलग इवेंट्स हैं उनके uh, उनके दरमियान आप यूँ समझ लो कि जॉइंट या कॉमन एलिमेंट्स कौन से हैं। एक मैं एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूँ कि जो मैंने ये डायग्राम आपके सामने बनाई है इसमें इसमें कोई कॉमन एलिमेंट्स नहीं है, यहाँ पे दोनों अलग अलग हैं, बट ऑफ कोर्स ये जब भी अगर होगा तो हम एक ऐसी सिचुएशन की बात ही कर रहे होंगे जहाँ पे ए और बी में कॉमन एलिमेंट्स होंगे। ओके, और ये इन्फॉर्मेशन डिवाइडेड बाय कि बी की प्रोबेबिलिटी है क्या, तो ये दोनों चीज़ें जो है ना, इन दोनों की डिवीजन ये हमें देंगी ए की Conditional probability. अच्छा, अब हम आगे चलते हैं। होपफुली के अगर कोई चीज़ आपको समझ नहीं आई तो सवालों से समझ, सवाल सॉल्व करने के बाद समझ आ जाएगी। अच्छा, ओके, अब इसमें यही चीज़ें लिखी हैं जो हम लोगों ने भी पढ़ी है कि हम Conditional probability की कैलकुलेशन करते हुए ये देखते हैं कि if an event B has happened तो how does this information affect the probability of A, ठीक है, या हैपनिंग ऑफ ए। और इसी तरह से जो नोटेशन यूज़ होती है वो है पी प्रोबेबिलिटी, यानी कि conditional probability of A given that B has happened to represent the conditional probability of A, ठीक है। और बी यहाँ पे हमारे पास is a partial information या कंडीशनिंग इवेंट इस भी हम इसको बोलते हैं। ओके, अब ये हम लोगों ने जो है ना तमहीद थोड़ी सी बांधी है Conditional probability, इसको कम से कम थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट इसका समझने की हमने कोशिश की है। अब हम इसके सवाल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, आ, ओके, ये जो पहला सवाल है ना, इसके लिए पहले मुझे आपको एक और स्लाइड पे लेकर जाना पड़ेगा क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि इन्फॉर्मेशन सारों को हो। ओके, ये जो सवाल है ना, इसमें हम लोगों ने बेसिकली थोड़ा सा, इसमें हमें कार्ड्स की इन्फॉर्मेशन एक्चुअली चाहिए। तो जिन लोगों को नहीं पता कि कार्ड्स किस तरह के होते हैं उनके लिए एक तो थोड़ी सी यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है। एक तो आप प्लीज़ इस टेक्स्ट को भी पढ़ लेना, ठीक है। हमारे पास कार्ड्स बेसिकली किस तरह के होते हैं, मैं पहले थोड़ी <coughs> थोड़ी तस्वीर भी आपको दिखा देती हूँ। हमारे पास कुछ इस तरह के मतलब कार्ड्स में इस तरह के सेट्स होते हैं, ठीक है। अगर आप देखो तो आपके पास ये जो हर रो है ना, इसमें तेरह कार्ड्स पड़े हुए हैं। स्टार्टिंग फ्रॉम ए, ए के बाद टू होगा, टू से लेकर टेन तक हमारे पास नंबर्स हैं, ठीक है, two three four up till ten और उसके बाद हमारे पास फिर तीन जो है ना वो इमेजेस वाले कार्ड हैं। तो अगर आप नोट करो कि जो हमारे पास तेरह कार्ड है ना, उसमें चार तस्वीरों वाले कार्ड हैं, ए, जे, क्यू और के, ठीक है, और बाकी टू से लेकर टेन तक, यानी कि नौ कार्ड्स, नाइन कार्ड्स हमारे पास नंबर्स वाले हैं। इसी तरह से ये ये बात हर रो के ऊपर एप्लीकेबल है। मैं नीचे अगर जाऊँ तो ये जो मेरे पास दूसरी रो है, ठीक है, जिसमें हमें एक रेड कलर का सिंबल नज़र आ रहा है, वही कॉल it diamond. तो इसमें मैं देखूँ तो मेरे पास ए ए फिर जे क्यू के, ये चार कार्ड्स मेरे पास तस्वीरों वाले हैं और टू से लेकर टेन तक ये नौ कार्ड्स मेरे पास नंबर्स वाले हैं। फिर अब तो ओके, ये बात तो इस्टेब्लिश हो गई हमारे पास के हमारे पास हर तरह के सिंबल के चार तेरह कार्ड्स हैं, ठीक है। This is spades, diamond, hearts और क्लब। I am sorry अगर मैंने नाम गलत लिए हैं तो हो, हो सकता है कि uh, गलत हों, because I am not sure myself, but still please bear with me. तो हमारे पास हर तरह की चार तरह के मुख्तलिफ सिंबल्स हैं और हर सिंबल के हमारे पास दस कार्ड्स, सॉरी तेरह कार्ड्स होते हैं और इन तेरह कार्ड में से ये फोर प्लस नाइन का की सिचुएशन होती है जो मैंने आपको भी एक्सप्लेन की है। और एक चीज़ आप अगर आप और देखो तो फिफ्टी फोर कार्ड्स में से आधे आपके पास ब्लैक हैं, ट्वेंटी सेवन ब्लैक हैं और ट्वेंटी सेवन ही आपके पास रेड हैं। तो ये ये तीन चार चीज़ें आप इन तस्वीरों से भी इसका अंदाज़ा लगा सकते हो और ये यहीं पे सब चीज़ें जो हैं वो आपके पास लिखी हुई भी हैं। अच्छा, अब हम लोगों ने करना ये है कि सबसे पहले हमें इस एक्सपेरिमेंट में कुछ इवेंट्स बताए हुए हैं। हम लोग पहले उन इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी फाइंड करते हैं, बल्कि हमें ओके हमें नीचे प्रोबेबिलिटीज़ भी गिवन है कि हमने प्रोबेबिलिटी किसकी फाइंड करनी है। तो पहले हम देख लेते हैं कि इवेंट क्या है, ठीक है। There three events A B C. Event A है red card selected, event B है नंबर कार्ड सेलेक्टेड और फिर इसी तरह से इवेंट सी है डायमंड सेलेक्टेड और उसके बाद इनकी प्रोबेबिलिटीज़ हैं। ओके, तो let us find these probabilities one by one. अच्छा, आप लोगों ने कोशिश ये करनी है कि मतलब बेसिक जब सवाल थोड़ा स्टार्ट हो जाएगा ना तो जहाँ पे आपको लगे कि सब थोड़ी सी समझ आ रही है वहाँ पे ज़रूर इस वीडियो को पॉज करके आपने थोड़ा अपने तौर पे कोशिश करनी है कि आप ज़रा इसका आंसर पर देखो कि क्या आपको समझ आता है। मसलन जो सबसे पहली प्रोबेबिलिटी है, that is probability of A, and A you know is a red card selected. अभी हम लोगों ने बड़ी डिटेल में देखा है कि हमारे पास जो एक पूरा 52 कार्ड्स होते हैं उसमें रेड कितने हैं ब्लैक कितने हैं, ठीक है? तो इसलिए अगर मैं प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कहूँ तो नीचे तो हमारे पास टोटल टोटल कार्ड्स ही आएंगे ना, ठीक है? तो अगर मैं सैम्पल स्पेस की यहाँ पे बात करूँ तो सैम्पल स्पेस में फिफ्टी टू कार्ड्स हैं। इसका मतलब ये है कि मेरे पास डिनोमिनेटर में तो फिफ्टी टू आ गया। अब प्रोबेबिलिटी ए मतलब ए क्या चीज़ है? Red card selected, red card यानी कि हम सेलेक्ट करने की प्रोबेबिलिटी देख रहे हैं। तो चूँकि आधे इसमें रेड हैं दैट तो हमारे पास आ, अच्छा मेरा ख्याल है कि मैंने पहले शायद फिफ्टी फोर और ट्वेंटी सेवन बोला था, तो ओके it it was wrong, ये फिफ्टी टू और ट्वेंटी सिक्स होना चाहिए, I guess thirteen into four, okay fifty two, fifty two cards total होते हैं, तो हमारे पास उसमें से चूँकि आधे रेड हैं तो that becomes the probability of A becomes twenty six by fifty two या फिर वन बाई टू। इसी तरह से अगर अगर मेरे पास एक में होता ब्लैक कार्ड सिलेक्टेड तो वो भी एग्जैक्टली वन बाई टू होता, क्योंकि आधे रेड हैं आधे ब्लैक हैं, ठीक है? तो एक ही जितनी प्रोबेबिलिटी है रेड कार्ड की और ब्लैक कार्ड की उठाए जाने की। अच्छा अब मेरे पास देखो अगला जो चीज़ हम लोगों ने निकालनी है that is number card selected. Again अब आपको यहाँ पे पॉज करना चाहिए और इस ये सवाल अगर आपको समझ आ गई है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी आपको निकालने की कोशिश खुद करनी चाहिए। अच्छा नंबर कार्ड सेलेक्टेड में अगेन जो मेरे पास डिनोमिनेटर है that is fifty to, और अगर मैं नंबर कार्ड की यहाँ पे बात करूँ तो how many number cards are there? मेरे पास टोटल चार रोज़ थी, हर रो में मेरे पास नाइन नंबर कार्ड्स थे। तो नाइन नंबर कार्ड्स की मैं बात करूँ तो ये बन गया मेरे पास नाइन इंटू फोर, ठीक है। अच्छा उसके बाद let us find probability of C, और सी है मेरे पास डायमंड सेलेक्टेड। अगेन आपको ये बड़े आराम से पता चल जाना चाहिए अगर पहले दोनों दोनों सवाल समझ आ गए कि प्रोबेबिलिटी ऑफ सी कैसे निकलेगी। हमारे पास टोटल कार्ड्स हैं फिफ्टी टू और डायमंड्स कितने हैं हमारे पास थर्टीन। हमारे पास हर कार्ड जो है मतलब हर सिंबल जो है हमारे पास हार्ट, डायमंड, स्पेड्स, क्लब्स, ये सारे जो है हमारे पास they are thirteen each in number. Okay अब हमारे पास जो अगला uh, अगला स्टेप है that is conditional probabilities निकालने का। तो उसमें जो पहली चीज़ है that is probability of A given B, मतलब कि B has happened, now what is the probability of occurring A, ठीक है। अच्छा अब इसका हमारे पास मेरे पास यहाँ यहाँ पे जगह <coughs> नहीं ओके हो जाएगी पूरी। इसको हम लिखेंगे इस तरह से, और यहाँ पे हम लिखेंगे प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। अच्छा, ये इस चीज़ का थोड़ा सा आप ख्याल रखना कि एक थोड़ा सा आसान फॉर्मूला है याद करने का कि यहाँ पे हम गिवन that B जो लिखते हैं ना, यहाँ पे डिनोमिनेटर में भी उसी की प्रोबेबिलिटी आती है, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी। तो ये इस चीज़ से हम थोड़ा सा जहन में रख सकते हैं और फिर इवेंचुअली तो आपको प्रैक्टिस भी हो जाएगी। अच्छा, अब प्रोबेबिलिटी ऑफ बी निकालना तो इतना मसला नहीं हो, तो हम लोगों ने पहले यहाँ पे निकालनी है। अब ये जो है ना ए इंटरसेक्शन बी, इसकी हम ज़रा प्रोबेबिलिटी देखते हैं। अच्छा, अब हमें यहाँ पे तो पता होना चाहिए कि रेड कार्ड सिलेक्टेड और नंबर कार्ड सिलेक्टेड, इन दोनों आ, का मतलब क्या है, या फिर हम इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करेंगे। इस स्लाइड के मैं बाद में आती हूँ, पहले मैं ज़रा यहाँ पर ए और बी को हम ज़रा देखने की, समझने की कोशिश करते हैं। अच्छा, अगर मेरे मेरे पास ये एक सैम्पल स्पेस हो ना, ठीक है, जहाँ पे मेरे पास सारे के सारे 52 कार्ड्स पड़े हुए हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि ये मेरे पास ऊपर जो 26 कार्ड्स हैं they are all red, और जो नीचे मेरे पास 26 कार्ड्स हैं they are all black for example, ठीक है। अच्छा, और उसमें भी मैं फिर कुछ इस तरह से हम कर सकते हैं कि ये मेरे पास वन से लेकर नाइन, मतलब ओके, मतलब मैं कंफ्यूज नहीं करती आपको, टू से लेकर टेन तक बेसिकली ये पास यहाँ पे सारे नंबर कार्ड्स पड़े हुए हैं, और ए जे क्यू के ये मेरे पास सारे इमेज वाले कार्ड्स, तस्वीरों वाले कार्ड पड़े हुए हैं, ठीक है। अच्छा, तो अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा अंदाज़ा होना शुरू हो गया होगा कि प्रोबेबिलिटी ऑफ ए यानी कि रेड कार्ड सेलेक्टेड और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी यानी कि नंबर कार्ड सेलेक्टेड, इनको अगर मैं ज्वाइन करके देखना चाहूँ, ये देखना चाहूँ कि इनमें I must write black है ताकि आपको ये कंफ्यूजन ना हो कि ये मैं इवेंट बी की बात कर रही हूँ। अच्छा, रेड कार्ड सिलेक्टेड और नंबर कार्ड सिलेक्टेड, इन दोनों का जो इंटरसेक्शन होगा वो क्या होगा? हम रेड कार्ड में सिलेक्टेड हैं, ठीक है, मतलब ये रेड कार्ड की अगर मैं बात करूँ तो ये सारा रीजन मेरा बनता है, ये जो अपर हाफ है, और अगर मैं बात करूँ नंबर कार्ड सिलेक्टेड की तो मेरे पास ये सारा रीजन बनता है, ठीक है, तो अपर हाफ, ठीक है, और ये वाला सारा रीजन। तो अगर मैं अपर हाफ और ये सारा रीजन, इन दोनों का इंटरसेक्शन देखना चाहूँ तो वो मेरे पास फिर ये वाला पोर्शन बनेगा, ठीक हो गया। अच्छा, now if this thing is understandable तो हम ज़रा इसकी तरफ वापस आते हैं। पहले मैं डिनोमिनेटर लिखता हूँ, डिनोमिनेटर हम लोगों ने ऑलरेडी कंप्यूट किया हुआ है, नाइन फोर ये हमारे पास thirty six by fifty two आता है, और हमारे पास ये जो प्रोबेबिलिटी है ये हमारे पास कितनी आएगी, ये हमारे पास eighteen by fifty two, ठीक है। मतलब A intersection B of all cards. अच्छा, अब हम ज़रा अगले सवाल को देख लेते हैं। अगले सवाल में हम लोगों ने निकालना है probability of C given A। तो आपके पास यहाँ जो फॉर्मूला बनेगा that would be probability of C intersection A divided by probability of A। तो probability of A हमारे पास है that is one by two, ठीक है। अब probability of C intersection A, अब C है आपके पास डायमंड सिलेक्टेड, ठीक है, और A है आपके पास रेड कार्ड सिलेक्टेड। अब डायमंड सिलेक्टेड और रेड कार्ड सिलेक्टेड, इनको आप अगर आप I mean you must stop the video here and you must go back to cards if you are not aware. और फिर आप वहाँ पे देखो कि इन दोनों का जो इंटरसेक्शन यानी कि ए का और सी का, इसमें कितने कार्ड्स होने चाहिए। तो after examining you will come to know कि diamond cards basically are all red, ठीक है, और and they are thirteen in number. तो हमारे पास यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी लिखी जाएगी that would be thirteen by fifty two, ठीक है, probability of C intersection A, यानी कि अगर सी और ए में जो टोटल यानी कि जो कॉमन एलिमेंट्स हैं they are thirteen in number, तो probability of C intersection A would be thirteen by fifty two, fifty two because हमारा सैम्पल साइज फिफ्टी टू है। अच्छा, lastly probability of B given C, probability of B intersection C divided by probability of C. Again denominator लिखना आपके पास आसान है, uh, that is thirteen by fifty two. और हमारे पास क्या सिचुएशन है, बी नंबर कार्ड सिलेक्टेड और डायमंड सिलेक्टेड, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे जो नंबर कार्ड, uh, और अगर हम डायमंड की बात करें तो अगेन हमें डायमंड, अगर मैं डायमंड की बात करूँ तो, तो उसमें थर्टीन कार्ड्स आएंगे, लेकिन हम you are all interested in number cards, तो अगर आप उसमें से चार निकाल दो तो you will be left with nine by fifty two.
ठीक है। अच्छा, मैंने इनकी कंप्लीट कैलकुलेशन नहीं की, लेकिन please ensure you must know कि आप जब प्रोबेबिलिटी का आंसर निकालते हो, जैसे इसका answer four nine by thirteen आएगा और फिर कोई डेसिमल में भी नंबर आ जाएगा, तो you must ensure कि आपकी जो पास जो प्रोबेबिलिटी की वैल्यू है ना, that is less than one. इसको हम लोगों ने बड़ा डिटेल में डिस्कस किया था कि this is one of the axioms of probability कि हमारे पास वन से बड़ी वैल्यू नहीं आ सकती। ओके, अच्छा जी, अब हम जाते हैं अगले सवाल पे। अ, अच्छा, जो ये जो प्रोबेबिलिटी के सवाल होंगे ना, हम, ये थोड़े से लंबे लंबे हुआ करेंगे, तो that is perfectly okay अगर आपको पहली दफ़ा पढ़ के समझ नहीं आया तो। आपने करना ये है कि इसका जो सबसे आसान तरीका होता है, आप बेशक उसको बार बार पढ़ो, सेंटेंस बाय सेंटेंस पढ़ो, अपने पास अपने दिमाग में उसकी उर्दू में ट्रांसलेशन करो। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि जो डेटा उसमें गिवन है ना, वो आप अपने पास लिखते जाओ। तो पहले मैं ये ज़रा स्टेटमेंट आपके सामने पढ़ दूँ और फिर मैं आ, ये डेटा भी साथ साथ लिखूँगी, एक दफ़ा ज़रा मैं आपको समझा लूँ। अच्छा जी, अब अभी कॉम्प्लेक्स word it is it is redundant. अच्छा, complex components are assembled in a plant that uses two different assembly lines. Assembly lines basically होती हैं, आपने कभी ज़रूर सुना होगा कि जैसे जिसमें कार्स जैसे मिसाल के तौर पर बनती हैं, अगर एक ही बेल्ट है उसके ऊपर एक अगर जो है दो तीन बंदे मिलके उसके पहिए लगाते हैं, फिर गाड़ी आगे जाती है, फिर दो तीन मिल बंदे मिलके उसके दरवाजे लगाते हैं, फिर गाड़ी आगे जाती है, फिर दो तीन बंदे मिलके उसको पेंट करते हैं एंड सो ऑन। उसका तो वो एक कंप्लीट असेंबली लाइन में प्रोडक्ट्स जो हैं वो मूव होते जाते हैं और एट the end eventually जो है वो गाड़ी तैयार हो जाती है। तो इस चीज़ को हम असेंबली लाइन बोलते हैं। तो there are two assembly lines, A one and A two, और A one uses older equipment than A two, so it is somewhat slower and less reliable. Again this ये इंफॉर्मेशन इतनी रेलिवेंट नहीं है सवाल के साथ, that is okay. अच्छा, suppose that on a given day line A one has assembled eight components, ठीक है, तो हम ये लिख लेते हैं कि ए वन ने एट कंपोनेंट्स असेंबल किए हैं, ठीक है। अच्छा, जिसमें से two have been identified as defective, और इसको भी हम थोड़ा और तरीके से भी देखेंगे, लेकिन फिलहाल हम सिर्फ लिख लेते हैं कि two are defective and six are non defective, whereas A2 has produced one defective and nine non-defective। तो हमें ये कम अज़ कम पता चल गया कि A2 ने बनाए हैं नाइन कंपोनेंट्स, ठीक है, जिसमें से एक डिफेक्टिव है और नाइन नॉन डिफेक्टिव हैं। अच्छा, अब आ, नहीं ना ये हमारे पास टेन हो जाएगा। ओके यहाँ पास टेन हो जाएगा। अच्छा अगर आपको ये चीज़ समझ नहीं आई ना कि मैंने आ, कैसे लिखा है तो you must go through the statement once again. लेकिन मैंने जो समराइज़ किया ना डेटा वो ये किया है कि A one has assembled eight component जिसमें से दो डिफेक्टिव हैं छः नॉन डिफेक्टिव हैं। A two has assembled ten component जिसमें एक डिफेक्टिव है और नाइन नॉन डिफेक्टिव है। अच्छा अब हम लोगों ने हमारे पास अब ये जो है ना टोटल अठारह कंपोनेंट्स आ गए। इसमें से हम लोगों ने एक रैंडमली सेलेक्ट कर लिया। अब ये ये सवाल यहाँ यहाँ तक सवाल था, या ये सॉरी यहाँ तक बल्कि बैकग्राउंड था कि आठ कंपोनेंट्स ए वन ने बनाए, दस कंपोनेंट्स ए टू ने बनाए और एक हम लोगों ने इसमें से सेलेक्ट कर लिया। अब पहला सवाल ये है कि what is the probability that the component selected is the one assembled at assembly line one, कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो ए वन ने बनाया हो। ये अब बड़ा आसान सवाल है, ठीक है। हम लोगों ने प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की निकालनी है कि क्या कि उठाए जाने वाले कंपोनेंट की क्या प्रोबेबिलिटी कि वो ए वन ने बनाया हो। तो हम देख लेते हैं कि ए वन ने कितने बनाए हैं। ए वन ने टोटल आठ बनाए हैं, ठीक है। और ओवरऑल जो कंपोनेंट यानी कि जो पूल हमारे पास पड़ा हुआ है जिसमें से एक उठाया गया होगा, they are eighteen in number. तो ये प्रोबेबिलिटी के जो अठारह हमारे सामने पड़े हुए हैं उसमें से जो एक उठाया गया है वो ए वन से असेंबल होके आया था, that would be eight by eighteen. अगर सवाल ये होता कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि जो उठाया जाने वाला कंपोनेंट है वो ए टू से हमने उठाया है या ए टू ने बनाया है, तो हम लिखते हैं टेन बाई अठारह। अच्छा, अब यहाँ तक तो बात ठीक है। अब अगला सवाल ये है कि what is the probability that the component selected is a one assembled at assembly line A one, ठीक है, यहाँ तक तो पुराने वाला सवाल है, given that the component is defective, ठीक है। अच्छा, अब थोड़ी सिचुएशन चेंज हो गई। पहले हम इस सवाल को ज़रा थोड़ा इस तरह से कर लेते हैं और फिर हम एक टेबल बना के भी तरह करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, what is the probability that the component selected is the one assembled at A one given that the component is defective. तो हम लोगों ने पीछे इस तरह के कुछ सवाल इस फॉर्मूले से किए हैं, तो हम वही वाला फॉर्मूला यहाँ पे भी लगा लेते हैं। अच्छा, अब हमें देखना ही पड़ेगा कि ए वन और डिफेक्टिव में कॉमन क्या है। ये आपको इसी पेज पे रहते हुए जो है ना इंफॉर्मेशन वो नज़र आ रही होगी।
A one and defective इन इनमें कॉमन क्या चीज़ है? ठीक है? तो यहाँ पे हम लिखेंगे टू बाय अठारह कि जो ए वन ने असेंबल किए हों और डिफेक्टिव भी हों there are two such pieces in all अठारह पीसेस ठीक है? अच्छा अब प्रोबेबिलिटी ऑफ़ डी कि डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? तो हमारे पास टोटल डिफेक्टिव कितने हैं? तीन पीसेस हैं अठारह में से। अच्छा ये ये सवाल है यहाँ पे ख़त्म हो गया है। आ, मैंने एक तरीका आपको इसका और बताना था। आ, उसको मैं हम सॉल्व नहीं करेंगे लेकिन I just go through it ताकि कभी अगर सवालों में आपके पास आ, एक से ज़्यादा इंफॉर्मेशन आती है ना तो you must know कि आपने उसको ले डाउन कैसे करना है ठीक है? एक तो तरीका हमारे पास यही है ना जो मैंने यहाँ पे लिखा है कि मैंने इस तरह से लिख लिया। इसका एक और आसान तरीका है कि हम ज़रा टेबल की फॉर्म में बना लें इसको, ठीक है? मसलन मैं यहाँ पे डिफेक्टिव और नॉन डिफेक्टिव लिख दूँ, मैं यहाँ पर असेंबली लाइन वन और असेंबली लाइन टू लिख दूँ तो यहाँ पे मेरे पास जो है वो कितने थे? दो और छः और यहाँ पे मेरे पास थे एक और नौ I guess ठीक है? तो अगर मुझे कभी ये पता करना हो कि डिफेक्टिव होने की प्रोबेबिलिटी क्या है तो I would simply write three by eighteen non defective होने की प्रोबेबिलिटी क्या है तो I would simply write fifteen by eighteen इसी तरह से यहाँ, ये मैंने, ये मैं टोटल इनका यहाँ पे लिखा और इसी तरह से अगर मैं यहाँ की बात करूँ तो ये that would be eight that would be ten तो एक तो हर A one A to D और एन डी ठीक है नॉन डिफेक्टिव इन चारों की अपनी अपनी अगर प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी हो तो वो तो सिर्फ ये ये वाले नंबर जो हैं वो यूज़ हो जाएंगे। और अगर मुझे इनका इंटरसेक्शन फाइंड करना हो, जिसका भी करना है, तो वो इनमें से कोई नंबर यूज़ हो जाएंगे। तो आप में से आपको जब भी कोई ऐसे सवाल आपके सामने आए कि जहाँ पे आपके पास ये दो इन्फॉर्मेशंस आपको गिवन हो, जैसे यहाँ पे डिफेक्टिव नॉन डिफेक्टिव इन्फॉर्मेशन और असेंबली लाइंस दो हैं, तो आप एक इस टेबल के थ्रू लेआउट कर सकते हो इन्फॉर्मेशन और फिर वहाँ से प्रोबेबिलिटी का सवाल सॉल्व करना थोड़ा आसान हो जाता है। अच्छा उसमें एक आसानी ये भी होती है, मिसाल के तौर पे अगर आपको ये स्टेटमेंट दी जाती है कि जी ए वन ने टोटल आठ असेंबल किए हैं जिनमें से दो डिफेक्टिव हैं, ठीक है? एक तो मैं फिर से बोलती हूँ, ए वन ने टोटल आठ असेंबल किए हैं जिसमें से दो डिफेक्टिव हैं, तो टेबल लेआउट करने की सूरत में you will immediately come to know कि इसका मतलब है कि सिक्स नॉन डिफेक्टिव हैं। तो कई जो इन्फॉर्मेशन फिर हमें कई दफ़ा गिवन नहीं होती उसको हम बड़े आराम से फिगर आउट कर सकते हैं और यूजुअली सवाल भी ऐसे ही चीज़ों के बारे में पूछे जाते हैं जिनकी जिनकी इन्फॉर्मेशन गिवन नहीं होती डायरेक्टली। ओके, आगे तो ऐसा सवाल को करने का तरीका वही है, ये सिर्फ ले डाउन करने का तरीका मैंने आपको बताया है।
अच्छा जी, उसके बाद हमारे पास <coughs> अगला जो सवाल है ना, उसमें हम एक कॉन्सेप्ट वेन डायग्राम का भी सीखेंगे, जो कि शायद आपने कभी नाम सुना भी हो ऑलरेडी। अच्छा जी, ये आपकी किताब एग्जांपल भी है और प्लीज़ आपने ये करना है कि इसके बाद इस एग्जांपल को प्लीज़ तरह लोकेट करना किताब में से और जो एग्जांपल उसके बाद है वो भी फाइंड आउट करके आपने सॉल्व करने की कोशिश करनी है। अच्छा जी, हमारे पास ये एक कुछ कस्टमर्स की चॉइस के बारे में लेआउट है इस एग्जांपल का कि डिजिटल कैमरा जब इंडिविजुअल्स बाय करते हैं तो sixty percent include an optional memory card in their purchase. अच्छा सिक्सटी परसेंट का मतलब ये है कि जो भी जो हम मतलब हंड्रेड परसेंट कस्टमर्स की बात यहाँ पे हो रही है कि हंड्रेड परसेंट कस्टमर्स हम कस्टमर्स को जब हंड्रेड परसेंट के तौर पे देखते हैं तो उनमें से सिक्सटी परसेंट जो है ना they buy an optional memory card और अगर हम टोटल सारे कस्टमर्स को देखें तो उनमें से फोर्टी परसेंट जो हैं they would go for an extra battery और इसी तरह से अगर हम हंड्रेड परसेंट कस्टमर्स की बात करें तो उनमें से जो थर्टी परसेंट होंगे they would include both a card and a battery और रैंडमली एक जो बायर है या कस्टमर है उसकी उसका जो, उसकी परचेज़ को देखा जा रहा है। और वहाँ से हमने आगे कुछ आगे कोई सवाल जो है वो सॉल्व करना है। तो इसमें जो है ना एक चीज़ मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करती हूँ। इसे हम वेन डायग्राम कहते हैं। ये आप लोगों ने मेरा ख्याल है कि इसका ज़िक्र पहले सुना होगा जब हम वो सेट थ्योरी की चीज़ें पढ़ रहे थे, ठीक है? अच्छा, अब हमारे पास यहाँ पर लेट सपोज़ के how to figure अच्छा लेट सपोज़ के जैसे कार्ड्स हैं हमारे पास, ठीक है? कार्ड्स को कार्ड सिक्सटी परसेंट हैं, ठीक है? तो लेट सपोज़ कि हम कोई जो भी सैंपल स्पेस हमारे पास गिवन है ना, उसमें इस चंक को हमने सिक्सटी परसेंट कार्ड्स कह दिया। अच्छा और इसी तरह से हमारे पास कुछ कस्टमर्स ऐसे हैं जो कि बैटरी बाय करते हैं, ठीक है? तो बैटरी बाय जो की जाती है वो फोर्टी परसेंट कस्टमर्स करते हैं, ठीक है? अच्छा and, and, and we know that there, there are few customers uh, who buy both cards as well as battery वो वो यहाँ से रिप्रेजेंट होते हैं, ठीक है? And we know that this is thirty percent ठीक है? अच्छा ये है तस्वीर बहुत मुनासिब नहीं बनी, लेकिन I I hope you get the idea कि ये वाले जो कस्टमर्स हैं ना, ये ये बेसिकली ओवरलैप्ड रीजन है और ये वाले वो कस्टमर्स हैं जो कि बैटरी भी लेते हैं और कार्ड भी लेते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर थर्टी यहाँ पे कवर हो रहा है तो ये यहाँ पे सिर्फ टेन बचेगा because overall जो बैटरी है उसको फोर्टी परसेंट कस्टमर्स बाय करते हैं। तो अगर थर्टी यहाँ पर आ गए तो इस लेफ्ट ओवर रीजन में टेन बचे और इसी तरह से अगर मैं यहाँ को देखूँ तो यहाँ पे अगर थर्टी आ गए हैं तो थर्टी ही मेरे पास यहाँ पे बचेंगे। ठीक है, तो वेन डायग्राम is basically एक yet, yet another method to, to display your information. इसको भी आप ज़रूर कंसिडर किया करो कि अगर सवाल का लेआउट ऐसा है तो मतलब सवाल का जो भी लेआउट मैं I mean given है तो उसमें आप किस तरह से वेन डायग्राम के थ्रू उसको, उसको रिप्रेजेंट कर सकते हो। अच्छा, ओके, अब अभी तक ये जो है ना हम लोगों ने ए और बी पे अभी हम नहीं आए, हम सिर्फ सिर्फ इंफॉर्मेशन को ले डाउन किया है। तो given that the selected individual purchased an extra battery, find the probability that an optional card was also purchased. तो इसको हम जो है ना, इसको हम इवेंट बी बोलेंगे, इसको हम इवेंट सी बोल देंगे। तो हम फाइंड आउट ये करना चाह रहे हैं कि गिवन that, मतलब हमें ये चीज़ गिवन है कि गिवन that कि बैटरी बाय हुई है तो फाइंड the probability कि ऑप्शनल कार्ड भी बाय हुआ है। ठीक है, given that battery has been bought, find the probability के कार्ड भी ऑल्सो कार्ड भी बाय किया गया था। तो इसको अब लिखने का जो तरीका होगा, अच्छा आपने यहाँ पे ये नोट किया कि हमारे पास टोटल जो कार्ड्स कह लो या बैटरी कह लो उसका नंबर नहीं है, हाँ इसके परसेंटेजेस में गिवन है, which is which is well enough, good enough. अच्छा, तो हमारे पास जो ये सिचुएशन है उसमें हम अब आपको प्रॉब्ली देख कर अंदाज़ा हो रहा होगा कि अगर हम probability of C intersection B की बात करें तो that would be point three और प्रोबेबिलिटी ऑफ बी जो है that is equal to point four. ठीक है, अच्छा now you should pause here और आपको दूसरा जो पार्ट है ना पार्ट बी वो उसको ट्राई खुद करना चाहिए, लेकिन आ, हम इसको भी कर भी लेते हैं। अच्छा, अब दूसरा सवाल ये है कि given that given that the selected individual purchased a memory card, ठीक है, find the probability that battery was also purchased. Battery purchase करने की प्रोबेबिलिटी फाइंड करनी है हमने। तो we would write, अच्छा ये सी इंटरसेक्शन बी लिखें या बी इंटरसेक्शन सी लिखें, four this is one and the same thing. और हमारे पास ये जो फॉर्मूला है इसके डिनोमिनेटर में प्रोबेबिलिटी ऑफ सी आ जाएगा। ठीक है, तो you can see कि यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉइंट थ्री और ये मेरे पास आ जाएगा पॉइंट सिक्स।
ठीक हो गया। अच्छा, तो I hope कि Conditional probability का कुछ ना कुछ आपको समझ आ गई है बात। अच्छा, अब Conditional probability के फॉर्मूले को ही मैं थोड़ा सा अगर मनूवर कर लूँ तो मेरे पास एक जो नया फॉर्मूला बनता है वही कॉल it multiplication rule. इसका बेसिकली मतलब ये है कि अगर मुझे ये चीज़ निकालनी है तो मैं कोर्स इसको इसके साथ प्रोबेबिलिटी ऑफ सी को इसके साथ मल्टीप्लाई करूँगी तो मेरे पास ये वाला जो फैक्टर है या प्रोबेबिलिटी है सी इंटरसेक्शन बी वो मेरे पास निकलेगा। अच्छा, इसको हम कहते हैं multiplication rule. ओके, तो multiplication rule जो है ना हमारे पास, वो ये जो है आपके सामने गिवन है, ये कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, probability of A given B multiply by probability of B। मतलब जो यहाँ पे गिवन that के बाद की जो प्रोबेबिलिटी ना वो यहाँ मल्टीप्लाई होगी। लेकिन अगर आप इसको ज़रा थोड़ा इंटेलिजेंटली देखो तो इसको हम ये यूँ भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। हमें probability of A intersection B देखकर तो ये सब पता नहीं लग सकता कि ये, ये इस तरह से निकाली गई होगी या इस तरह से। तो these two calculations are equal for computing probability of A intersection B. अच्छा जी, ओके। अब ये जो है ना ये वाला सवाल, इसमें ये थोड़ा सा करना आसान होता है, इसमें हम ट्री डायग्राम भी बल्कि करना सीखेंगे। अच्छा, इसमें अब जो पहली एग्जांपल है हमारे पास वो ये है कि एक बैग है हमारे पास, टू ब्लैक बॉल्स हैं and three white balls are there. तो हमारे पास टू बॉल्स सेलेक्ट की गई हैं विदाउट रिप्लेसमेंट। विदाउट रिप्लेसमेंट का मतलब ये है कि जब एक बॉल निकाली तो वो बाहर ही रही। तो we are very very much know very very much aware of the situation कि लेफ्ट ओवर बॉल्स कौन सी हैं, कितनी हैं। और uh, uh, हम लोगों ने अब क्या करना है कि सीक्वेंस ऑफ बॉल्स जो है वो नोट करना है और प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की निकालनी है कि बोथ बॉल्स आर ब्लैक। अच्छा, पहले हम ना इसको ज़रा करने की कोशिश करते हैं ट्री डायग्राम से, ठीक है, और फिर हम इसको इस, इस फॉर्मूले के थ्रू भी करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ट्री डायग्राम का मतलब ये है कि ये हम लोगों ने ना यहाँ पे लिया स्टार्ट, ठीक है, और स्टार्ट हम लोगों ने जब लिया तो उसके बाद हम लोगों ने यहाँ से एक बॉल निकालना है। जब एक बॉल हम लोगों ने निकालना है तो हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन हमारे पास ये है कि हमारे पास ये बॉल वाइट निकलेगा, ठीक है, यहाँ पे दूसरी ऑप्शन हमारे पास ये है कि हमारे पास ये ऑप्शन, ये जो बॉल है वो ब्लैक निकलेगा। अब आपने थोड़ा सा इस चीज़ को सोचने की कोशिश करनी है कि वाइट निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या है।
वो हमें पता चलेगा कि वाइट बॉल्स बेसिकली कितने हैं। वाइट बॉल्स हमारे पास टोटल तीन हैं। मतलब अगर देखो ना, एक बैग में मेरे पास दो ब्लैक बॉल्स हैं और तीन वाइट बॉल्स हैं, और अगर मैं एक बॉल रैंडमली हम निकालते हैं और प्रोबेबिलिटी हम ये पता करना चाह रहे हैं कि वाइट बॉल की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो ऑफकोर्स वो डिपेंड करेगा कि टोटल बॉल्स कितने हैं उसमें और वाइट बॉल कितने हैं, ठीक है। तो white balls are three in number and total number of balls are five. तो मेरे पास वाइट बॉल के निकाले जाने की प्रोबेबिलिटी is three five. तो मैंने इसी एरो सा लगाया ताकि सो that you may know कि we are talking about probability of white, something like this, ठीक है। और इसी तरह से ब्लैक बॉल निकाले जाने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, because black ball से two in number and the total five balls, तो ये हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं। ओके, एक बॉल हम लोगों ने निकाल लिया, अब हम इस स्टेज पे पहुंचे। अच्छा, अब यहाँ पे हमने ऑफ कोर्स फिर एक बॉल निकालना है, तो देयर आर टू पॉसिबिलिटीज। एक मिनट, अच्छा जी, अब दूसरे नंबर पे जो हमने बॉल निकालना है, लेट्स सी कि उसमें बस ऑप्शंस क्या हैं और हर ऑप्शन की प्रोबेबिलिटी कितनी है। अच्छा, ऊपर वाली ब्रांच की ही भी हम बात करें। अब इस स्टेज के ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर जाके हमारे पास एक वाइट बॉल ऑलरेडी निकल चुका है। अब हमारे पास बैग में जो टोटल बॉल्स हैं they are four in number, ठीक है। तो हम इसको तो straight away upon divide by four लिख सकते हैं, ठीक है। Let me change the writing का तरीका, इसको हम divide by four divide by four इस तरह से लिख सकते हैं। अच्छा, अब आ, कि प्रोबेबिलिटी के वाइट बॉल ही दोबारा निकले, ठीक है। Let me write something like this कि वाइट बॉल ही दोबारा निकले, तो अब चूंकि एक बॉल पहले निकल चुकी है, अब जो रिमेनिंग वाइट बॉल्स हैं they are to, तो probability of white ball being extracted from the bag, तो वो टू बाई फोर रह जाएगी। और प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक बॉल, अच्छा मैं एक एक और मैं तरीका कर सकती हूँ कि मैं यहाँ पे इस, इनके सबस्क्रिप्ट्स में ना टू, यहाँ पे टू टू लिख दूँ ताकि फिर आपको अंदाज़ा हो कि ये दूसरे बॉल की बात हो रही है। और ब्लैक बॉल मेरे पास they are still two in number, तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक हो गया। अच्छा, इसी तरह से हम नीचे वाली ब्रांच में, तो लेट सपोज कि पहली दफ़ा में हम लोगों ने जब पहला बॉल निकाला तो it it was black in number, black in colour, तो वो मेरे पास प्रोबेबिलिटी टू बाई फाइव थी। अब इस स्टेज के ऊपर अगर मैं एक और बॉल निकालती हूँ तो दूसरे स्टेप के ऊपर या दूसरी स्टेज के ऊपर वाइट बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी क्या बन जाती है मेरे पास? थ्री बाय फोर, ठीक है। और इसी तरह से दूसरे स्टेप में या दूसरे दफ़ा में ब्लैक बॉल निकालने की प्रोबेबिलिटी मेरे पास क्या बनेगी? One by four. Why one? क्योंकि एक बॉल यहाँ पे ऑलरेडी निकल चुका हुआ है और फोर बॉल्स रिमेनिंग है, तो वन बाय फोर। अच्छा, अब अभी अभी जो हमारा सवाल कम्प्लीटली सॉल्व नहीं हुआ, ये हम लोगों ने सिर्फ ट्री डायग्राम से थोड़ा सा सिचुएशन को ले डाउन किया है। अब हमें ना यहाँ पे लेकिन जो चार पॉसिबल सिचुएशंस हो सकती हैं उन सब की प्रोबेबिलिटी पता लग गई है। मसलन पहली सिचुएशन क्या थी कि पहले में वाइट निकले, दूसरे में भी वाइट, पहले में वाइट निकले, दूसरे में ब्लैक, पहले में ब्लैक निकले, दूसरे में वाइट, पहले में ब्लैक निकले, दूसरे में ब्लैक, क्योंकि ये चार ही पॉसिबल कंडीशंस हैं, इसके अलावा कोई पांचवी कंडीशन एग्जिस्ट नहीं करती। तो इन चारों कंडीशंस की हमारे पास चार प्रोबेबिलिटीज आ गई। वो किस तरह से आएंगी? जैसे कि पहले में भी वाइट निकले और दूसरे में भी वाइट निकले, उसकी प्रोबेबिलिटी होगी three by five into two by four, ठीक है। पहले में वाइट निकले और दूसरे में ब्लैक निकले, इसकी प्रोबेबिलिटी होगी three by five into two by four. अच्छा, पहले में ब्लैक निकले और दूसरे में वाइट, इसकी प्रोबेबिलिटी होगी two by five multiply by three by four, और इस इसकी आखिरी ब्रांच की भी आप देख सकते हो कि वो टू बाई फाइव और वन बाई फोर का प्रोडक्ट होगी। अच्छा, अब ये तो हमें थोड़ा सा हम लोगों ने समझ लिया कि हम ट्री डायग्राम के थ्रू कैसे निकाल सकते हैं। अब मैं इसी तरीके को ज़रा इस फॉर्मूले के थ्रू समझाने की कोशिश करती हूँ, ठीक है। अच्छा, आ, मेरा सवाल ये है कि find the probability that both balls are black, तो उसको हम कुछ इस तरह से कर लेते हैं कि probability of both balls are black का मतलब ये होगा कि हमारे पास uh, कुछ कुछ इस तरह की सिचुएशन है, ठीक है। तो वो हमें कुछ इस तरह से हम निकाल सकते हैं कि कि गिवन that कि बी वन हमारे पास निकला था, तो अब दूसरी दफ़ा जब निकाला बॉल तो वो भी ब्लैक था, उसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, और ऑफ कोर्स ये मल्टीप्लाई होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ बी वन से। अच्छा, ये ये वाली चीज़ ऑफ कोर्स निकालना ज़्यादा आसान होता है, तो पहले मैं आपको ये समझाती हूँ कि probability of B one is very simple कि ब्लैक बॉल टोटल हमारे पास दो हैं, ओवरऑल जो बॉल हमारे पास फाइव हैं, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ बी वन यानी कि पहली दफ़ा में ब्लैक बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी टू बाई फाइव रहेगी। अब गिवन that कि बी वन हमारे पास ब्लैक है, ठीक है, गिवन that कि बी वन यानी कि पहला बॉल जो था, बॉल जब one ball was black in colour, तो अब हमें पता लग गया कि टोटल हमारे पास ये तो चार रह गए और में से एक ब्लैक निकल चुका है। तो अब दूसरी दफ़ा में ब्लैक निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी है, that will be two by four, जो हम लोगों ने पहले फाइंड आउट किया भी है।
ठीक है? नहीं, दूसरी दफ़ा में फिर यहाँ पे टू नहीं आएगा, इट मस्ट बी वन, क्योंकि एक बॉल तो निकल चुका है। तो ये हमारे पास जो है ये दोनों का जो प्रोडक्ट है that will be equal to this thing, यानी कि probability of both balls black in colour. अच्छा जी, अब हम अगली एग्जांपल पे जाते हैं। ओके, इसको भी वैसे आपने खुद ट्राई करने की कोशिश करनी है कि इसको हम कैसे करेंगे, लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है ना, it is very much similar to this example. Suppose you take out two cards from a standard pack of cards. Again, if you don't know what a standard pack of cards look like, you must go to uh, आखिरी slide. अच्छा, uh, okay, so one after the another cards are being taken out, and uh, the first card is not replaced. When it is it is being taken out, it is not uh, placed back. What is the probability that the first card is ace of spades and the second card is a heart? अच्छा, अब एस ऑफ स्पेड्स जो है ना, थोड़ा सा आपको समझने की ज़रूरत है कि कि ए से क्या मतलब है और स्पेड से क्या मतलब है। Ace is basically a card जिसके ऊपर ए लिखा हुआ है। तो जब हम और हमने स्पेड्स की है जब बात की तो <coughs> हम लोगों ने मेंशन किया था कि हमारे पास there are total thirteen cards जो कि स्पेड्स हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ एक कार्ड ऐसा है जिसके ऊपर ए लिखा होगा। सिर्फ अगर मैं तेरह कार्ड्स की बात करूँ तो सिर्फ मेरे पास सिर्फ एक कार्ड ऐसा जिसमें टू लिखा हुआ है, three and three and and onwards, ठीक है। तो all thirteen cards are distinct. अच्छा, तो प्रोबेबिलिटी हम लोगों ने फाइंड करनी है इस चीज़ की कि let let me call it A and B, तो ताकि मेरे लिए आसान हो कि जो जो ए है दैट इज़ बेसिकली कि probability of finding ace of spades, ठीक है। ओके, चलो इसको थोड़ा ऐसे कर लेते हैं कि an A is an event के जिसमें मेरे पास जो कार्ड टेकन आउट है that is basically ace of spades. Individually अगर आपने इस चीज़ की प्रोबेबिलिटी निकालनी हो, यू कैन फिगर आउट कि हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं, यानी कि अगर हम प्रोबेबिलिटी ऑफ ए लिखें तो you can very well say कि ये फिफ्टी टू है, because there is only one possible card जो कि एस ऑफ स्पेड्स हो। किसी किसी भी स्पेड की बात नहीं हो रही है। अगर हम कहते हैं कि जी what is the probability कि जी स्पेड निकले तो हम कहते हैं thirteen by fifty two. Ace of spade की बात हो रही है तो there is only one such card, तो ये वन बाई फिफ्टी टू होगी प्रोबेबिलिटी ऑफ ए। अच्छा, दूसरा कार्ड है हार्ट। अब B is is simply a card with a heart on it, ठीक है। तो इट इज़ नॉट रेलिवेंट, लेकिन अगर मुझे प्रोबेबिलिटी ऑफ बी निकालना हो तो I can see कि ये मेरे पास इस तरह से निकलेगा। अच्छा, ओके, अब ये इस इंफॉर्मेशन को सामने रखते हुए जो सवाल है ना हमारा, हम उसकी तरफ जाते हैं। सवाल ये है कि व्हाट इज़ द प्रोबेबिलिटी कि मेरे पास पहला कार्ड एस ऑफ स्पेड्स निकले और आ, दूसरा कार्ड जो है वो हार्ट का निकले।
ठीक है, तो उसको हम ऐसे निकालेंगे कि निकालेंगे कि प्रोबेबिलिटी के जो मेरे पास पहला कार्ड है that is ace of spades, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि दूसरा कार्ड हार्ट का होगा। ठीक है, और इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे फिर प्रोबेबिलिटी ऑफ ए के साथ, यानी कि पहला कार्ड एस ऑफ स्पेड्स का निकालने की प्रोबेबिलिटी, तो वो हम लोगों ने ऊपर पढ़ी है, that is one by fifty two. अच्छा, अब इसको थोड़ा सा हम लोगों ने इंटेलिजेंटली देखना है। प्रोबेबिलिटी ऑफ बी ठक करके यहाँ नहीं लिख देना क्योंकि वो इनकरेक्ट होगा। अब ए वी नो कि हैज़ ऑलरेडी हैपेंड, अब बी के होने की क्या प्रोबेबिलिटी है? ए की, ए क्या था कि एस ऑफ स्पेड्स वो निकल चुका है, तो अब क्या प्रोबेबिलिटी है कि दूसरा कार्ड हार्ट का निकलेगा। अच्छा, इससे हमें कम से कम ये पता ज़रूर पता चल गया कि पहला कार्ड अगर एस ऑफ स्पेड्स निकल चुका है, इसका मतलब है कि टोटल काउंट जो है वो कम हो चुका है। तो टोटल काउंट अब कितना रह गया हमारे पास, 51, और उसमें से अब हार्ट का कार्ड निकलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, because there are total 13 cards with a heart symbol on them, so we'll write 13 upon 51. ठीक है, अच्छा, I don't think there is much confusion in it, लेकिन मैं फिर भी एक्सप्लेन कर देती हूँ कि प्रोबेबिलिटी हम लोगों ने इस चीज़ के निकालने के लेट सपोज के पहला कार्ड हम लोगों ने निकाला और लेट सपोज कि it is ace of spades, so what is the probability के second card is a heart. इसकी हम लोगों ने कंबाइंड प्रोबेबिलिटी निकालनी है। ठीक है, तो हम लोगों ने इसको multiplication rule के थ्रू सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। First will see what is the probability कि जो पहला card heart ace of spades निकला है उसकी कितनी प्रोबेबिलिटी कितनी है, and now since we know कि वो एक कार्ड निकल चुका है, तो अब जो हमारे पास इवेंट बी है उसके अकर होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी। एक छोटी सी बात ये कि यहाँ पे ना एक वर्ड है विदाउट रिप्लेसिंग। अगर यहाँ पे होता ना विद रिप्लेसमेंट, विद रिप्लेसमेंट का मतलब ये होता कि हम कार्ड को उठा के देखते और फिर हम उसे वापस डाल देते। अगर हम उसे वापस डालते यानी कि विद रिप्लेसमेंट, तो फिर सिर्फ यहाँ पे चेंज आना था, फिर यहाँ पे 52 हो जाता, because now we knew कि जी टोटल कार्ड्स 52 ही हैं। ठीक है, तो ये ये this is one thing that you should know. Okay, और हमारे पास जो आखिरी सवाल है, it is about again taking out two things from a bag. अच्छा, okay, a bowl contains 7 blue chips and 3 red chips. तो ये मेरे पास आ गई जनाब 7 ब्लू चिप्स और मेरे पास आ गई टू, नहीं टू नहीं, 3 red chips, ठीक है। अच्छा, two chips are drawn successively at random. Successively का मतलब, सक्सेसिवली का मतलब है कि एक पहले एक उठाई फिर दूसरी उठाई, एंड विदाउट रिप्लेसमेंट। जब पहली उठाई है तो वापस नहीं रखी, उसको हमने साइड में उठा के रख दिया और उसके बाद दूसरी उठाई गई। We want to compute the probability that the first draw results in a red chip and the second draw results in a blue chip. तो इनकी अपनी जो है ना इंडिविजुअल प्रोबेबिलिटीज़ पहले हम लोगों ने आ, वो देखनी होंगी ऑफ कोर्स, और फिर प्रोबेबिलिटी इस चीज़ की फाइंड हम लोगों ने करनी है कि थोड़ा सा अच्छा आप लोगों ने ना देखना है कि ये जो सवाल है ना इसको कैसे पूछा कैसे गया है। इसमें अब गिवन that का जिक्र नहीं है, ठीक है। Given okay, what I want to tell here या क्लैरिफाई here कि हम लोगों ने जो पिछले तीन सवाल किए हैं इसमें हमें कैसे पता चला कि हमने गिवन that वाली चीज़ नहीं लगानी, हमने multiplication rule लगाना है। इसी नंबर वन के गिवन that तो इन सवालों में कहीं पे है भी नहीं, लेकिन यहाँ पे बेसिकली दो चीज़ें साइमल्टेनियस होने का जिक्र ज़रूर है कि पहली दफ़ा में रेड चिप निकली और दूसरी दफ़ा में ब्लू चिप निकली। क्योंकि ऑप्शंस तो बहुत सारी हैं, दोनों दफ़ा में रेड निकले, पहले रेड निकले फिर ब्लू, फिर ब्लू या ब्लू निकले रेड वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन हम एक ख़ास सिचुएशन की प्रोबेबिलिटी निकालना चाह रहे हैं कि जिसमें पहली में रेड निकले और दूसरी में ब्लू। तो वो ये वाले जो, जो सवाल हैं ये multiplication rule से सॉल्व होते हैं। अच्छा, तो अब ओके, तो हाँ, हमारा जो सवाल सॉल्व करने के लिए जो बनेगा ना इक्वेशन, वो ये नहीं, ये बनेगी कि what is the probability के first draw results in red chip, और इसको हम कुछ इस तरह से कर सकते हैं, and second draw results in a blue chip, यानी कि जो दूसरे में निकला that is blue. तो उसको हम ये कह सकते हैं कि गिवन that कि आर वन पहले में निकला, what is the probability के दूसरे में बी टू निकलेगा, उसके लिए हमें ऑफ कोर्स are one की प्रोबेबिलिटी भी फाइंड करनी पड़ेगी। Okay, that is very simple. आप अगर को अगर पुराने दोनों सवाल समझ आ गए तो you can see के प्रोबेबिलिटी ऑफ आर वन क्या है कि तीन चिप्स हैं मेरे पास रेड में और uh, मेरे पास जो टोटल चिप्स हैं that they are ten in number. I hope you know कि मैंने वन का क्या मतलब है। वन का मतलब है कि पहली ड्रॉ में पहली पहली ड्रॉ का जिक्र हो रहा है, यहाँ पर सबस्क्रिप्ट में टू लिखा हुआ है जिसका मतलब कि दूसरे ड्रॉ का जिक्र हो रहा है। अच्छा, अब मेरे पास जब एक रेड चिप निकल गई तो जाहिर है मेरे पास टोटल जो है वो नाइन रह गई, ठीक है। अब इन नाइन में से ब्लू चिप निकलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, उनका तो नंबर कम नहीं हुआ, तो they that would be seven. तो इन दोनों ये जो प्रोडक्ट है that that is basically equal to this thing कि पहली दफ़ा में रेड चिप और दूसरी दफ़ा में ब्लू चिप निकलने की क्या प्रोबेबिलिटी है। अच्छा, ओके, अब जो दूसरा सवाल है कि what is the probability of drawing a red chip on both of those draws, उसके लिए आप इसकी नोटेशन कुछ इस तरह से कर सकते हो। And I don't think it's very difficult to find. मैं इसका डायरेक्ट आंसर लिख देती हूँ। प्रोबेबिलिटी ऑफ जो आर वन है that is equal to three by ten, और चूँकि दूसरी दफ़ा में यहाँ पे नाइन रह जाएगा, यहाँ पे टू रह जाएगा, ठीक है। तो ये आपके पास जो है ये probability of red chip on both draws है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास और क्या है? आ, ओके, ये जो है ना इन दोनों का डिफरेंस थोड़ा सा क्लैरिफाई करने के लिए मैंने स्लाइड डाली थी, ताकि अगर आपको ये कंफ्यूजन है कि हमें पता कैसे चले, तो जो ये है ना probability of E inter E given that F is happened, ठीक है, probability of, we want to find out probability of E such that या given that F has already happened, तो उसका हम लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा था कि वो ये होता है, ठीक है। अच्छा, अब प्रोबेबिलिटी अगर आप एफ देखो तो आपको बेसिकली यहाँ पे देखने के टोटल नंबर जो एफ में है, एफ में टोटल नंबर्स कितने हैं हमारे पास, you can see there five in number, तो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा five divided by total elements which are ten in number. हाँ ठीक है, कुछ ई, कुछ इवेंट ई में है, कुछ एफ में है, और उसके अलावा तीन बाहर भी पड़े हुए हैं। तो हमारे पास जो टोटल एलिमेंट्स हैं they are ten in number, ठीक है। तो probability of F would be five by ten. अच्छा, अब probability of E intersection F, यानी कि इसमें कितने एलिमेंट्स मेरे पास पड़े हुए हैं, तो they are two by ten, यानी कि टोटल एलिमेंट्स मेरे पास टेन है। अच्छा, तो ये तो निकालने का तरीका इसको हो गया। अब मुझे अगर निकालना है ई इंटरसेक्शन एफ की प्रोबेबिलिटी, तो I mention earlier कि इसके दो तरीके हैं आपके पास, या तो आप ये निकालो और उसके साथ आप मल्टीप्लाई करो इसको, या फिर आप ये चीज़ निकालो, सॉरी, और इसको मल्टीप्लाई करो इसके साथ, ठीक है। प्रोबेबिलिटी ऑफ एफ और एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ ई तो I guess आप बड़े आराम से फिगर आउट कर सकते हो। मैं आपको ये चीज़ बता देती हूँ, ये जो चीज़ है ना, ये भी बेसिकली हम आप निकाल सकते हो इस, इस तस्वीर को देखकर। मसलन कि क्या प्रोबेबिलिटी है कि F has happened, now what is the probability कि ई अकर होगा, तो that is equal to two by five. Why two? क्योंकि उसके इंटरसेक्शन में दो एलिमेंट्स हैं, और फाइव इसलिए क्योंकि एफ में चार एलिमेंट्स हैं, एफ़ में पाँच एलिमेंट सॉरी एफ़ में पाँच एलिमेंट्स हैं, इनमें से दो ऐसे हैं जो कि ई और एफ़ में कॉमन है। तो गिवन दैट कि F has happened what is the probability कि ई हैज़ आल्सो हैपेंड तो उसकी प्रोबेबिलिटी टू बाई फाइव होगी, ठीक है? इसी तरह से अगर मैं देखूँ कि what is the probability of F happening such that कि ई हैज़ हैपेंड तो if E has already happened तो मुझे पता है कि ई में बेसिकली मेरे पास चार एलिमेंट्स हैं और उसमें से दो एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि एफ़ में भी में भी मौजूद हैं तो I would write two by four ठीक है? और उसके साथ फिर उनकी अपनी जो है प्रोबेबिलिटी वो मल्टीप्लाई हो जाएगी। अच्छा तो इस डायग्राम के थ्रू आप थोड़ा सा फिगर आउट करने की कोशिश कर सकते हो कि Conditional probability और ये जो इंटरसेक्शन वाली प्रोबेबिलिटी है, इसका, इसमें डिफरेंस क्या है? और उसके बाद मेरा ख्याल है कि कुछ दो सवाल हैं शायद जो कि हाँ आप लोगों ने इन्हें करने की कोशिश करनी है। और ये जो सेक्शन है I guess it is two point four but I am not sure इस सेक्शन के साथ जो रेलेवेंट सवाल हैं इस किताब आपकी जो टेक्स्ट बुक है, उनको प्लीज़ आप लोगों ने करने की कोशिश करनी है। तो इंशाल्लाह अभी जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम इस आर्टिकल 2.4 का रिमेनिंग टॉपिक्स और आखिरी टॉपिक जो इसका वो इंशाल्लाह कवर करेंगे। थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज़।